माननीय सभापति जी, आज हम इस देश की महिलाओं के लिए जो कानून बन रहे हैं, उससे हमें बहुत गौरव का अनुभव हो रहा है। समाज में प्रचलित दहेज प्रथा को समाप्त करने के लिए हम यहाँ आए हैं। इस बात के लिए भी हम आज ऐसा गौरव का अनुभव कर रहे हैं कि हमारी महिला सदस्यों के अलावा पुरुष समाज भी इसमें प्रयत्नशील है। पैरा। महोदय, हमारी इस समिति का उद्देश्य यह है कि 1961 में जो दहेज को रोकने के लिए कानून बना, उसका पालन नहीं हो रहा है। वह क्यों नहीं हो रहा है, इस पर हम विचार करें और यदि आवश्यक हो तो कानून में संशोधन करें। हम लोगों को इन्हीं उपाय तक सीमित नहीं रहना चाहिए, वरन इस संबंध में जो हमें दिक्कतें अनुभव हो रही है, उन पर भी सोचना चाहिए। इस बारे में जो कानून बना है, उनको हमारे कानून बनाने वाले देखेंगे और यदि आवश्यक हुआ तो अपने सुझाव भी करेंगे। पैरा।
महोदय, इस कानून में हमने जो कमियाँ देखी है उनकी और मैं आपका ध्यान दिलाना चाहूँगा। मैं समझता हूँ कि यह दहेज के मामले में भी परिभाषित है। कानून के माध्यम से जो हमें सफलता मिली है वह इसलिए कम है। इसमें कहा गया है कि जो भी पैसा या जेवर लड़की को दहेज के रूप में दिया जाता है वह दिया जा सकता है यदि उसे शादी के पहले तय न किया जाए। पैरा। महोदय, हम एक ही समाज में रहने वाले लोग हैं। आज दहेज हर घर में फैला हुआ है। जो दहेज दिया जाता है वह बहुत ही गुप्त रखा जाता है और गुप्त रूप से दिया जाता है। आज कोई भी माँ बाप समाज के सामने प्रत्यक्ष रूप से नहीं दिखाता है कि उसने क्या दिया है। इतना हमने जरूर किया है कि जब से कानून बना है दहेज छिपे रूप में दिया और लिया जाता है। इस बारे में यदि कोई शिकायत भी करता है तो उसको गवाह नहीं मिलते जो इस बात को सिद्ध कर सकें कि दहेज दिया या लिया गया है। पैरा। हमारे देश में या तो लोग अमीर है या बहुत ही गरीब है। अमीर लोग शादियों में लाखों रुपया खर्च सकते हैं, लेकिन जो गरीब है वे पैसा खर्च नहीं कर सकते। इसलिए हमारा सुझाव है कि स्थानीय स्तर पर इसके लिए एक समिति बनाएंगे। पैरा।